नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल comics life में। शुरू करते हैं manoj comics की एक और मज़ेदार comics SWARN NAGRI PART 2। और फिर सैनिक अधिकारी चंद्रमणि के साथ स्वर्ण नगरी के भीतर दाखिल हो गया। आहा, कितना सुंदर नगर है, पूर्णतः सोने का बना हुआ। जल्दी ही सैनिक अधिकारी चंद्रमणि को लेकर राजमहल के सामने जा पहुंचा। उन्हें देखते ही द्वारपालों ने तलवारें नीची कर ली और उनके लिए भीतर जाने का मार्ग छोड़ दिया। कितना अद्वितीय व सुंदर है राजा का महल। कुछ देर बाद ही वे राजमहल के भीतर राजा के दरबार में थे। चंद्रमणि ने राजा को सिर झुकाकर प्रणाम किया। फिर पुतले रूपी कुंदन को उनकी ओर बढ़ाता हुआ आदरपूर्वक स्वर में बोला, महाराज, न जाने किन किन विपत्तियों को झेलकर और न जाने कितनी कितनी भयंकर यात्रा कर आपकी खिदमत में इस पुतले को पेश करने में सफल हो सका हूँ। राजा ने कुछ भी न समझते हुए उस पुतले को हाथ में ले लिया और आश्चर्य से उलट पुलट कर देखने लगे। कुंदन पुतले के रूप में शांत खड़ा था। यह तो साधारण सा पुतला लगता है। ए व्यापारी, भला क्या विशेषता है इसमें? महाराज, इस पुतले में यह विशेषता है कि इसके सामने आप जो कुछ भी करेंगे यह उसकी शत प्रतिशत नकल उतार देगा। विश्वास न हो तो आप परीक्षा ले सकते हैं। राजा ने तुरंत एक सैनिक को नाचने के लिए कहा। सैनिक जिस ढंग से नाचता, कुंदन भी उसी ढंग से नाचने लगा। वाह, निसंदेह मेरे योग्य उपहार है। इसके बाद राजा ने और भी विभिन्न तरीकों से पुतले यानी कुंदन की परीक्षा ली और फिर जब उसने उसमें गुण पाया तो बड़ा प्रसन्न हुआ। ए व्यापारी मित्र, हमें वास्तव में तुम्हारा यह उपहार बेहद पसंद आया। हमारे पास बहुत सी अद्भुत वस्तुएं हैं, लेकिन ऐसा विचित्र एवं आश्चर्यजनक पुतला नहीं। हम तुमसे अति प्रसन्न हुए। हम तुम्हें इस पुतले का न केवल उचित पुरस्कार ही देंगे, बल्कि हम तुम्हें अपने देश में किसी भी तरह का व्यापार करने के लिए इजाज़त भी देंगे। धन्यवाद महाराज। उसके बाद राजा ने चंद्रमणि को खुशी खुशी बहुत सारा धन दिया। यह सब हमारी ओर से तुम्हारे इस उपहार का इनाम है। अब तुम जब चाहो हमारे देश में आकर व्यापार कर सकते हो। जो आज्ञा महाराज, मैं इस बार तो अपने साथ व्यापार करने के लिए कोई वस्तु नहीं लाया, लेकिन अगली बार अवश्य लेकर आऊँगा। फिर चंद्रमणि इनाम का धन लेकर स्वर्ण नगरी से वापस लौट आया और नदी किनारे कुंदन के लौटने का इंतजार करने लगा। इधर चंद्रमणि के जाने के पश्चात राजा कुंदन को लेकर एक कमरे में पहुंचा। वहां दीवार पर एक नरमुंड टंगा हुआ था। राजा ने उस नरमुंड के मुख पर तीन बार हौले हौले से चपत लगाई। तुरंत वह दीवार जिस पर कि नरमुंड लटका था एक ओर सरकने लगी। दूसरे ही क्षण सामने ही एक और कमरा दिखाई देने लगा। उस कमरे में प्रवेश कर राजा ने बीचों बीच खड़ी एक मूर्ति के सिर को पकड़कर घुमा दिया।
अगले ही पल फर्श राजा को लेकर नीचे धंसने लगा। कुछ ही पलों बाद फर्श राजा को एक अन्य कमरे में छोड़कर पुनः अपने स्थान पर चला गया। वह कमरा बिल्कुल खाली था, केवल एक छड़ी एक तरफ की दीवार पर टंगी थी। कुंदन पुतले के रूप में दम साधे सब कुछ देख रहा था। राजा ने दीवार पर टंगी छड़ी को उतारकर सात बार फर्श पर मारा। तुरंत फर्श से धुआं उठने लगा। ओह, यह राजा क्या कर रहा है और यह फर्श से धुआं कैसा निकल रहा है? दूसरे ही क्षण उस धुएं से एक भयानक राक्षस निकला और गर्जना भरे स्वर में बोला, क्या आज्ञा है स्वामी? देखो, आज से तुम्हारा पहरा इस पुतले पर रहेगा, कोई भी इस पुतले तक न पहुंचने पाए। जो आज्ञा स्वामी। फिर राजा दीवार पर छड़ी टांग और कुंदन को वहीं छोड़ जैसे आया था वैसे ही वापस लौट गया। उसके वहां से जाते ही राक्षस भी गायब हो गया। राक्षस गायब तो हो गया, लेकिन वह जरूर अदृश्य होकर मुझ पर पहरा दे रहा होगा। तभी सहसा दीवार पर टंगी छड़ी को देखकर उसके मस्तिष्क में एक विचार उभरा। वह राक्षस इसी छड़ी के फर्श पर मारने से प्रकट हुआ था। यदि इस छड़ी को अपने काबू में कर लूं तो वह मेरे काबू में आ सकता है। लेकिन छड़ी पर काबू पाने से पहले मुझे अपने वास्तविक रूप में आ जाना चाहिए ताकि आने वाले खतरों से निपटा जा सके। सोचने विचारने के पश्चात कुंदन ने चंद्रमणि द्वारा बताया मंत्र पढ़ना आरंभ किया और धीरे धीरे उसका आकार बढ़ने लगा। लेकिन अभी वह अपने वास्तविक रूप में आया ही था कि भयानक गर्जना के साथ राक्षस प्रकट हुआ, परंतु कमरे में पुतले के स्थान पर लंबे चौड़े स्वस्थ कुंदन को देखकर वह क्रोध से फुफकार उठा। कौन है तू? यहाँ तक कैसे पहुंचा? और वह विचित्र पुतला कहाँ गया? जल्दी बता, वरना मैं तुम्हारी गर्दन मरोड़ दूंगा। मेरा नाम कुंदन है और मैं ही पुतले के भेष में था। मैं यहाँ से तीन वस्तुएं लेने आया हूँ और उन तीनों वस्तुओं को प्राप्त करके ही लौटूंगा। और उड़ता हुआ वह उस दीवार से जा टकराया जिस पर छड़ी टंगी थी। ओह, यदि जल्दी ही इस पर काबू नहीं पाया गया तो यह मुझे वास्तव में ही ठिकाने लगा देगा। कुंदन संभलकर पुनः उठ खड़ा हुआ और जैसे ही राक्षस ने उसे पकड़ने के लिए हाथ आगे बढ़ाया, उसने तलवार का भरपूर वार उस हाथ पर किया। आई! पीड़ा से राक्षस बुरी तरह उछलने कूदने लगा। मौका देख कुंदन तेजी से दीवार पर टंगी छड़ी की ओर झपटा। यह बिना छड़ी के आसानी से काबू में नहीं आएगा। अगले ही पल उसने दीवार से लटकी छड़ी को उतारा और दनादन उस राक्षस की पिटाई करने लगा। थोड़ी ही देर की पिटाई से राक्षस घबराकर गिड़गिड़ा उठा। नहीं नहीं, मुझे और मत मारो, तुम जो कुछ भी कहोगे मैं उसका पालन करूंगा। राक्षस की गिड़गिड़ाहट सुनकर कुंदन को दया आ गई। क्या तुम वचन देते हो कि तुम मेरी आज्ञा का पालन करोगे? मालिक, मेरे प्राण तो आपके हाथों में थमी इसी छड़ी में है। यदि यह छड़ी किसी प्रकार से टूट गई तो मेरी मौत हो जाएगी। अतः मैं आपको वचन देता हूँ कि जब तक यह छड़ी आपके पास रहेगी तब तक मैं आपकी हर आज्ञा का पालन करूंगा।
तो ठीक है, तुम्हारे प्राणों को मैं बख्श रहा हूँ। अब तुम मुझे तुरंत उस विशेष कमरे में ले चलो जहाँ सोने की अद्भुत कुल्हाड़ी, हीरे की खोपड़ी व चांदी का पुतला रखा है। मालिक, यह आप क्या कह रहे हैं? वहाँ आपके प्राणों को खतरा है। तीनों वस्तुएं अलग अलग कमरों में रखी हुई हैं और उन तीनों कमरों में मुझसे भी बलवान व मायावी राक्षसों का पहरा है। वहाँ मैं भी आपकी कोई मदद नहीं कर पाऊंगा। ओह! राक्षस की बात सुनकर कुंदन सोच में पड़ गया। फिर कुछ सोचने के बाद बोला, अच्छा, तुम मुझे उस विशेष कमरे के बाहर तक तो छोड़ सकते हो, बस फिर मैं स्वयं देख लूंगा। हाँ, यह मैं कर सकता हूँ। राक्षस फर्श पर झुक गया। आप मेरी पीठ पर सवार हो जाइए मालिक, मैं पलक झपकते ही आपको एक एक करके उन कमरों के बाहर पहुंचा दूंगा। कुंदन बिना किसी संकोच के राक्षस की पीठ पर सवार हो गया। उसके सवार होते ही राक्षस उस कमरे से निकलकर आकाश में उड़ने लगा। वह इतनी तेजी से उड़ रहा था कि तेज हवा के कारण कुंदन को अपनी आंखें बंद कर लेनी पड़ी। कुछ ही क्षणों पश्चात, उतरिए स्वामी, हम अपनी मंजिल पर आ पहुंचे हैं। ओह! राक्षस की पीठ से उतरकर कुंदन आश्चर्य से उस विचित्र एवं भयानक किस्म के फाटक को देखने लगा। स्वामी, इस फाटक के दूसरी ओर जो पहला कमरा है उसमें आपको सोने की कुल्हाड़ी मिल जाएगी। उसके साथ ही अन्य दो कमरे भी हैं जहां आपको हीरे की खोपड़ी और चांदी का पुतला भी मिल जाएगा। यदि आप उन्हें प्राप्त कर बाहर आ सके तो मैं आपको यहीं मिलूंगा। अब मैं जाता हूँ। और कहने के साथ ही वह अदृश्य हो गया। फिर अभी कुंदन उस फाटक व उस पर टंगे नरमुंडों को आश्चर्य से देख ही रहा था कि अचानक बड़े जोर से वे नरमुंड अट्टहास करने लगे और भयानक भयानक बोली बोलने लगे। हा हा हा, भाग जाओ, कौन है, पकड़ो इसे, यह कौन मनुष्य है और जिंदा यहाँ तक कैसे आ पहुंचा, मारो इसे। कुंदन के स्थान पर यदि कोई दूसरा होता तो निसंदेह उन भयानक आवाजों को सुनकर भाग गया होता, लेकिन कुंदन जरा भी नहीं डरा। फिर उसे चंद्रमणि की चेतावनी का भी तो ध्यान था, अतः उसने झट अपनी मयान से तलवार खींची और बीच वाले नरमुंड पर पूरी ताकत से प्रहार किया और इसके साथ ही ऐसी ऐसी भयंकर भयंकर चीखें निकलने लगी कि कुंदन भी घबरा उठा। मगर अगले ही क्षण फिर उसे चंद्रमणि की चेतावनी का ध्यान आया और उसने तलवार से दूसरे नरमुंड के भी टुकड़े कर दिए। उसके टुकड़े होते ही और भी भयंकर भयंकर आवाजें निकलने लगी। आई हो हो हो, भाग जाओ भाग जाओ, वरना मारे जाओगे। लेकिन कुंदन ने बिना डरे उस दरवाजे पर लटके समस्त नरमुंडों से एक एक करके टुकड़े कर दिए। सभी नरमुंडों के नष्ट होते ही भयानक आवाजें स्वयं ही शांत हो गई और फाटक धीरे धीरे पूरा खुलने लगा। फाटक के पूरा खुलते ही कुंदन भीतर प्रविष्ट हो गया। ओह, शायद यह वही कमरा है जहां राक्षस ने सोने की कुल्हाड़ी के मौजूद होने की बात कही थी।
शीघ्र ही वह उस तिकोने कमरे के भीतर था। अरे, यहाँ तो सिवाय इस हवन कुंड के और कुछ भी नहीं, वह सोने की कुल्हाड़ी भी नहीं। तभी एकाएक उसकी दृष्टि छत की ओर उठी और छत से लटक रही सोने की कुल्हाड़ी को देखकर वह प्रसन्नता से उछल पड़ा, परंतु दूसरे ही क्षण वह चिंतित भी हो उठा, क्योंकि कुल्हाड़ी छत की कड़ियों से लिपटे एक विशालकाय अजगर के मुंह में दबी थी। ओह, वह रही सोने की कुल्हाड़ी, लेकिन अजगर के मुंह में दबी हुई है, उसके मुंह से कैसे निकालूं? अचानक कुंदन को अपनी छड़ी का ध्यान आया। उसने छड़ी को अजगर पर फेंका। शायद यह छड़ी ही कुछ काम दे जाए। परिणाम आशानुकूल निकला। छड़ी के टकराते ही अजगर कुल्हाड़ी समेत नीचे गिरने लगा। वो मारा! दूसरे ही पल अजगर कुल्हाड़ी समेत नीचे जल रहे अग्निकुंड में जा पड़ा। अग्निकुंड में गिरते ही अजगर जलकर भस्म हो गया और आग भी धीरे धीरे मध्यम पड़कर बुझ गई। कुंदन शीघ्रता से अग्निकुंड से कुल्हाड़ी निकालने के लिए आगे बढ़ा, लेकिन तभी उसमें से एक भयानक एवं विकराल राक्षस प्रकट हुआ, जिसके हाथ में वही सोने की कुल्हाड़ी दबी हुई थी। अरे दुष्ट, कौन है तू? यहाँ कैसे आ गया? जल्दी जवाब दे, वरना मैं इसी कुल्हाड़े से तेरी गर्दन काट दूंगा। कुंदन ने झट मयान से तलवार खींच ली और बोला, मेरा नाम कुंदन है। मैं यहाँ तीन चीज़ों को प्राप्त करने आया हूँ, जिनमें से एक तुम्हारे हाथ में थमी यह कुल्हाड़ी है। यदि तुम अपनी भलाई चाहते हो तो यह कुल्हाड़ी मुझे दे दो, वरना मेरी तलवार तुम्हारी गर्दन काट देगी। राक्षस उस पर झपटता हुआ क्रोधित स्वर में गुर्राया, दुष्ट, ठहर जा, मुझे मारने की धमकी देता है। कुंदन ने तुरंत चंद्रमणि का नाम लेकर एक लंबी उछाल भरी और तलवार से उसकी गर्दन पर भरपूर वार किया। आई! कुल्हाड़ी राक्षस के हाथ से छूट गई और गर्दन धड़ से जुदा हो फर्श पर लुढ़कने लगी। फर्श पर लुढ़कती हुई राक्षस की खोपड़ी सामने वाली दीवार से टकराई और कुंदन को तुरंत वहां एक और विशाल द्वार दिखाई दिया। ओह, एक और द्वार! कुंदन ने फर्श से सोने की कुल्हाड़ी उठाकर अपनी कमर में खोसी और तलवार संभाल कर उस द्वार की ओर बढ़ा। शायद उस कमरे में मुझे हीरे की खोपड़ी अथवा चांदी का पुतला मिल जाए। लेकिन दूसरे कमरे में पहुंचते ही तेज प्रकाश से उसकी आंखें चुंधिया सी गई। उफ, कैसा तीव्र प्रकाश है, आंखें खोली नहीं जा रही। वह तीव्र प्रकाश एक खोपड़ी से निकल रहा था, जो हीरे की ही खोपड़ी थी। तभी एक भयानक अट्टहास सुनकर कुंदन ने पुनः आंखें खोल दी। हा हा हा, उफ, यह कैसा भयानक जानवर है, हीरे की खोपड़ी भी इसके हाथों में है। कौन है तू? जल्दी से भाग जा, वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। परंतु कोई जवाब देने की बजाय कुंदन ने कुछ सोचकर बिजली किसी फुर्ती के साथ अपनी कमर में घुसा सोने का कुल्हाड़ा निकाला और पूरी शक्ति से उस विचित्र नरसिंह की गर्दन पर वार किया। एक ही वार में उस नरसिंह की गर्दन धड़ से जुदा होकर हवा में तैरने लगी।
हवा में तैरती हुई उस नरसिंह की खोपड़ी पहले वाले राक्षस के सिर की तरह ही सामने वाली दीवार से जाकर टकराई तो एक जोरदार आवाज हुई, धड़ाम! ओह! दूसरे ही क्षण वहां एक और द्वार उत्पन्न हो गया। आहा, अवश्य ही चांदी का पुतला इसी तीसरे कमरे में होगा। कुंदन ने कुल्हाड़ी को कमर में ठूंसा और हीरे की खोपड़ी को उठाकर कमरे में बेधड़क प्रविष्ट हो गया। लेकिन कमरे में प्रविष्ट होते ही वह बुरी तरह चौंक उठा। ओह, अद्भुत! क्या कुंदन चांदी का पुतला प्राप्त कर सका? चंद्रमणि ने कुंदन को जो कहानी सुनाई थी, क्या वह सच थी? सोने की कुल्हाड़ी, हीरो की खोपड़ी और चांदी के पुतले का क्या रहस्य था? यह सब हम जानेंगे अपने अगले वीडियो चांदी का पुतला में। तब तक के लिए बने रहे मेरे साथ और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।